गाइस, अगर आपको ट्रीटमेंट पे जो मेरी बात थी कि ट्रीटमेंट कैसे करा जाए, अगर हम tonsillitis की बात करें कि tonsillitis को कैसे ठीक करा जाए, तो उसका एक ट्रीटमेंट भी है कि ट्रीटमेंट करा जाता है। और ये बिल्कुल एक फिजिशियन प्रैक्टिस करने की जो बुक्स है मैंने उसी से ही अपना पढ़ा है। और जो मैं आपको बता दूं कि इसमें क्या रहता है वो मैं आपको बता देता हूं कैसे कैसे आप ट्रीटमेंट करेंगे। सबसे पहले आप ध्यान दें कि ऐसी परेशानी में जैसे आपको दिक्कत रहती है, एक बहुत ही आयुर्वेदिक आप कह सकते हैं, सब जानते हैं कि आपको स्टीम इनहेलेशन लेनी है तीन से चार टाइम, ठीक है। और उसके अंदर आप विक्स हो सके, यूकेलिप्टस की ऑयल की भी आती है, आपकी छोटी छोटी सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल आती है, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और टिंचर आता है बेंजोइन का, वो इस्तेमाल करेंगे तो आपको राहत मिल सकती है। गर्म पानी का इस्तेमाल करना है और उसके अंदर हमेशा नमक डालना है, क्योंकि नमक क्या रहता है, ये बैक्टीरिया का जो रहता है बहुत ज़्यादा हाइपरटोनिक कर देता है, जिस कारण बैक्टीरिया अपने आप ही मर जाता है। आपको गरारे करने हैं और गरारे हमेशा क्या करने हैं, जो गरारे रहते हैं उसमें आप दो दो बार कर सकते हैं या फिर आप तीन बार भी कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप उसके अंदर आयोडीन, पोविडीन आयोडीन का सॉल्यूशन भी मिक्स कर सकते हैं, जो कि आपका एंटीसेप्टिक काम आता है। उससे भी अगर आप आ, क्लो क्लोरोहेक्सिडीन भी कह सकते हैं, क्लोरोहेक्सिडीन, पोविडीन आयोडीन ऐसे से अगर आप इस्तेमाल करें तो आपको भी उससे राहत मिल जाती है, वो एंटीबैक्टीरियल काम करते हैं। अब जो दवाइयाँ इसमें रहेंगी वो सबसे पहली बात ये रहेगी कि आपको सिरप एर्थ्रोसिन इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि एर्थ्रोमाइसिन का एक सिरप आता है। इसको आप क्या रहता है, एक से दो आप पी सकते हैं, मतलब कि टेबल स्पून पी सकते हैं। और आपको ऐसा एक दिन में तीन बार अगर आप पिए, दो से तीन बार अगर सुबह शाम रात अगर करते हैं तो आपको इससे राहत मिल जाएगी। ये कम से कम पाँच दिन तक करिए, आपको राहत मिल जाएगी। फिर आप अपने फिजिशियन से फिर पूछ सकते हैं। फ्लेमार सिरप आता है आपका, फ्लेमार फ्लेमार आपका क्या रहता है, क्रोसिन और निमेसुलाइड का कॉम्बिनेशन सिरप रहता है, बहुत अच्छा काम करता है। इसमें भी आप क्या कर सकते हैं, आप एक एक टेबल स्पून पी सकते हैं तीन बार, आप आराम से एक एक दिन में सुबह शाम रात आपको राहत मिल जाएगी। जिनको बुखार भी रहता है टॉन्सिल के वक्त, उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करता है, ठीक है। आइबुप्रोफेन भी अल्टरनेट रहती है। यहाँ पर मैं सिरप मतलब अब सस्पेंशन इन सब की बातें इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि सस्पेंशन सबसे ज़्यादा जल्दी घुलता है, सिरप भी नहीं, सस्पेंशन सबसे ज़्यादा घुलता है और उनके सस्पेंशन आते हैं तो बहुत जल्दी आप पे असर करेगा। अगर आपके पास सस्पेंशन का नहीं है तो आप इनका अल्टरनेट टैबलेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और दो बार खाएं तो बहुत आसान पड़ जाएगा। उसके बाद क्रोसिन सिरप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपका फीवर, आपको tonsillitis में अगर आपको फीवर लग रहा है तो उसमें आप क्रोसिन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रोसिन का सिरप आता है, ये भी आप दो बार करें तो बहुत है। एक ही सुबह शाम आप सिरप पी रहे हैं तो मतलब सस्पेंशन सिरप जो सस्पेंशन आता है तो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, तो वो भी आपके लिए बहुत सही पड़ सकता है। उसके बाद टेनेलिक्स का एक सिरप आता है, ये प्रोमीथायजीन और क्या बोलते हैं फॉलकोडिन का कॉम्बिनेशन में एक ब्रांड नेम टेनेलिक्स का आता है। ये उनके लिए जिनको अगर कफ भी रह रहा है, ड्राई कफ भी रह रहा है और उनको दिक्कत भी आ रही है तो आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसको भी सुबह शाम अगर आप ले लें तो ठीक रहेगा, ठीक है। यहाँ बी डी एस लिखना चाहिए था, ठीक है। पाँच दिन आप कर सकते हैं। और अगर इसके बाद भी आपको परेशानी रह रही है और इस कारण आपको फिर से अगेन टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम हो रही है या दिक्कतें आनी शुरू हो रही हैं टॉन्सिल में, तो आप एक दवाई आती है टैबलेट, उसको कहते हैं सेप्टिलिन की टैबलेट आती है, हिमालयन कंपनी बनाती है। ये कुछ आ, क्या बोलते हैं प्लांट से एक्सट्रैक्ट आउट होती है, जिसमें टीनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया भी यूज़ होता है। बहुत ही अच्छा इसका इस्तेमाल रहता है। ये काम ही बिल्कुल एक नेचुरल एंटीबायोटिक की तरह करते हैं, पर आपको इसको खाना पड़ेगा, क्या बोलते हैं, आपको सुबह शाम आप, या फिर आप कह सकते हैं सुबह शाम रात में भी खा सकते हैं। और ये एक से दो मंथ तक आपको करना है ताकि आपको फिर से कभी टॉन्सिल के ऐसे एपिसोड्स, मतलब टॉन्सिल फिर से ना हो इसके लिए। और आपको कम से कम बहुत मसालेदार खाना या फिर कह सकते हैं कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम, इनसे बिल्कुल आपको दूर रहना है। और अगर आपका तब भी, भी टॉन्सिल रहता है, आपको बहुत दिक्कत आ रही है, आपको तब भी ड्राई कफ रह रहा है, बहुत ज़्यादा उसमें दिक्कत आई जा रही है, दर्द हो जा रहा है, वहाँ पर लिम्फ नोड्स बड़ी हो रही है, ऐसी दिक्कत आती है, तो हमारे पास एक ही तरीका बचता है, वो होता है टॉन्सिलेक्टोटॉमी, और जिसमें हमें टॉन्सिल को हमें रिमूव करना पड़ता है, उसका ऑपरेशन करके यही रहता है। पर अगर आप ये चीज़ भी फॉलो करते हैं तब भी आपका टॉन्सिल ठीक हो सकता है। ये कुछ दवाइयाँ हैं जो मैंने आपको बताई है, इससे भी आप ठीक कर सकते हैं। मोस्टली सस्पेंशन सिरप पे ज़्यादा फोकस करना, और टैबलेट भी आप ले सकते हो अल्टरनेटिवली, पर सस्पेंशन ज़्यादा बेहतरीन आपके शरीर में घुलेगा और जल्दी आपको राहत मिलेगी। तो ये थी वीडियो कैसे tonsillitis ठीक करने की।